शरीर हे रिष्टा बनाने का एक मातर तरीका नहीं है जिसे लोग आज प्रेम कह रहे हैं, वो असल में बस एक mutual benefit scheme है आपको प्रेम में गिरने की जरूरत है, आपके अंदर से कुछ जाना चाहिए तभी प्रेम के लिए जगा बनती है हम अपने जीवन की कठिन घटनाओं और अतीत को कैसे पीछे छोड़ सकते हैं अलेक्संडर, मुझे लगा प्रेम का मकसद साथ आना है, अलग होना नहीं है तो मैं जानता हूँ कि ये चीजें हर जगा हो रही है क्योंकि हम जीवन को जीवन की तरह नहीं देख रहे हैं हमें जिस तरह से पढ़ाया गया है हमारा एजुकेशन सिस्टम, विज्ञान और तक्नीकी का हमारा विचार सिर्फ इतना रह गया है, कि अपने फायदे के लिए हर चीज का इस्तिमाल कैसे करें सबसे छोटे बैक्टेरिया से लेकर धरती के सबसे बड़े जानवर तक सब कुछ हम अपने फायदे के लिए इस्तिमाल करना चाहते हैं यहां तक की धर्ती का भी हम अपने फाइदे के लिए इस्टिमाल करना चाहते हैं, जिसमें दुर्भाग इसे इंसान भी शामिल हैं. तो ये जिसे लोग आज प्रेम कह रहे हैं, वो असल में बस एक mutual benefit scheme है. तुम मुझे ये दो, मैं तुमें वो दूँगा. अगर तुम मुझे वो नहीं दोगे, तो मैं तुमें ये नहीं दूँगा. और इसलिए, आप प्रेम के प्रश्ण को break up और तलाक से शुरू कर रहे हैं. जीवन की मेरी समझ में, प्रेम का मकसद दो जिन्दगियों को साथ जोड़ना है. दो जिन्दगियों का एक जैसा हो जाना. लेकिन अब हम break up की बात कर रहे हैं. आज जब हम प्रेम की बात करते हैं, तो लोग expiry date के बारे में सोच रहे हैं. ये कितना लंबा चलेगा. तो ये एक दुर्भा के पून्ट स्थिती है, कि लोग किसी के साथ जीवन साज़ा करने की गहराई को नहीं जान पाएंगे. या क्योंकि जब आप वाकई किसी को अपने जीवन का हिस्सा बनाना चाहते हैं, तो आपको अपने आपको कुछ हद तक खाली करना होगा. आप में से कुछ गिरना चाहिए. अंग्रेजी अभी व्यक्ती, पता नहीं फ्रेंच में क्या कहते हैं, लेकिन अंग्रेजी में प्रेम में पढ़ना कहते हैं, जो कि अच्छा है. देखे, आप प्रेम में उपर नहीं उठ सकते, प्रेम में उड नहीं सकते, प्रेम में चड़ नहीं सकते, आप प्रेम में केवल गिर सकते हैं आप में से कुछ न कुछ गिरना चाहिए तो अभी हम प्रेम में चड़ने की कोशिश कर रहे हैं इसलिए हर वक्त परिशानिया होती है तो फ्रेंच में प्रेम में पढ़ने के लिए कुछ है क्या? ये वही है, ये टॉम्बे रमूरू है जिसका अर्थ प्रेम में पढ़ना होता है हम भी वही कहते हैं ये अच्छा है, फ्रेंच अभी भी प्रेम में पढ़ रहे हैं सुनकर अच्छा लगा क्योंकि ये ज्यादातर लोगों के लिए सिर्फ एक mutual benefit scheme बन गया है कि मैं जो चाहता हूँ, वो कैसे पालू प्रेम का मकसद वो पाना नहीं है जो आप चाहते हैं ये खुद को नाजुक बना लेने का अफसर है प्रेम लाप कमाने वाली योजना नहीं है ये स्वेच्छा से घाटा उठाने जैसा है प्रेम बस यही है लेकिन जैसे ही आप फाइदा सोचने लगते हैं तो जाहिर है कि पहले दिन से ही टकराव पैदा होगा केवल हार्मोनल आकर्षन की वज़े से हो सकता है लोग साथ आ रहे हूं नहीं तो जिस तरह से हम आधुनिक समाज को बना रहे हैं हमने प्रेम के लिए लगभग कोई जगा नहीं छोड़ी है हम ये देखते हैं कि मैं तुमसे क्या हासिल कर सकता हूं तो जब ये तरीका है तो ब्रेक अप स्वाभाविक रूप से होगा क्योंकि अगर आप दूसरों से खोशी नहीं चोड़ने की कोशिश कर रहे हैं तो ये काम नहीं करेगा अगर आपका जीवन किसी से अपना सर्वोत्तम साजा करने के बारे में हैं तो ये काम करेगा मैं ये नहीं कहा रहा हूं कि ऐसा बिलकुल नहीं होता लेकिन दुर्भाग इसे ये ज्यादतर इसी दिशा में जा रहा है कि मैं तुमसे क्या हासिल कर सकता हूँ तुम मेरे ले क्या कर सकते हो ये नहीं कि मैं तुम्हारे ले क्या कर सकता हूँ तो इस प्रेम में गिरने को वापस आना होगा अभी लोग प्रेम कर रहे हैं नई नई आपको प्रेम में गिरने की जरूरत है आपके अंदर से कुछ जाना चाहिए तभी प्रेम के लिए जगा बनती है वरना ये सिर्फ एक mutual benefit scheme है जिस पल आपको कोई लाब नहीं मिलेगा निश्चत रूप से ये खत्म हो जाएगा मैं आपको एक जोग सुनाता हूँ ठीक है ना, फ्रेंच मजाग तो करने देते हैं ना हाँ, मुझे जोग पसंद है एक फ्रांसी सी व्यक्ति का अभी अभी ब्रेक अप हुआ था और उसे अभी अभी अपने फोन पर एक text message मिला लड़की ने कहा कि सब खत्म हो चुका है तो वो धीरे धीरे से पढ़ रहा था और उसकी माने आकर पूछा, तुम क्या पढ़ रहे हो वो उन्हें नहीं बताना चाता था इसलिए उसने कहा, मैं एक बढ़िया से स्वादिष्ट व्यंजन की रेसिपी पढ़ रहा हूं माने उसे देखा और कहा, लग रहा है कि तुम प्याज काटने पर आ गए हो क्योंकि वो रो रहा था लगता है तुम उस हिस्से पर आ गए हो जहां वो प्याज काट रहे हैं तो भले ही आप प्याज काटते समयें, आपकी आँखे भर आएं अगर आप अच्छे से पकाते हैं, तब भी खाना अच्छा लगता है, है न? तो ये पूरी बात कि इंसान अपने रिष्टों को नहीं संभाल पा रहे हैं एक मैत्वपून बात ये है कि अभी अंग्रेजी भाशा में ऐसा हो गया है मुझे लगता है, मुझे शक है कि शायद फ्रेंच लोगों ने ही इसे शुरू किया होगा कि हमारे लिए, यहाँ भारत में हम जब संबंद या रिष्टा कहते हैं तो ये कई तरह का हो सकता है ये हमारे माता पिता के साथ हो सकता है, भाई बहनों के साथ हो सकता है, दोस्तों के साथ हो सकता है गुरू और शिश्य के बीच रिष्टा होता है, तरह तरह के रिष्टे होते हैं लेकिन पश्चिम में अब ऐसा हो गया है कि अगर आप संबंध कहते हैं तो इसका मतलब है केवल शारिरिक संबंद, दुर्भागिसे, इसकी वो कीमत भी चुका रहे हैं, क्योंकि शरीर है रिष्टा बनाने का एक मात्र तरीका नहीं है, शारिरिक संपर्क रिष्टा बनाने का एक मात्र तरीका नहीं है, बौधिक रूप से आप रिष्टा रख सकत इसलिए भावनात्मक रिष्टे हमेशा कहीं ज्यादा, क्या कह सकते हैं, आपके जीवन को अधिक स्पर्ष करने वाले और अधिक कोमल होते हैं, शारिरिक रिष्टों की तुलना में, लेकिन अभी हमने इसे इस तरह बना दिया है, अगर आप संबंध शब्द का इस्तेमाल कर हैं, तो लोग कुछ और ही समझ लेंगे, क्या आपको लगता है कि भावनात्मक रिष्टा, शारिरिक रिष्टे से ज्यादा ताकतवर होगा या हो सकता है, बिलकुल, शेरिरों की केवल मुलाकात हो सकती है, रिष्टे नहीं, रिष्टे बनाने के लिए मन और भावना की ज चीज में लगाते हैं, केवल तभी जीवन प्रभावशाली बनता है और सचमुझ जीना सार्थक लगता है.